आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। tipu sultan की फाइनल पार्ट को आज हम देखेंगे, उनकी बायोग्राफी का हम रिव्यू कर रहे हैं। चार लेक्चर की सीरीज थी। सबसे पहले हमने हैदर अली को देखा था, उनके दो पार्ट देखे थे, और उसके बाद अब हम tiger of mysore tipu sultan की बायोग्राफी को रिव्यू कर रहे हैं। ये पार्ट टू है, पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। इस लेक्चर सीरीज में मैंने बहुत ही अच्छे से कवर किया है चारों एंग्लो मैसूर वॉर। डेफिनेटली चौथा हम आज कवर करेंगे, तीन ऑलरेडी कवर हो चुके हैं। ब्रिटिश की हिस्ट्री, उसके बाद और भी काफी मिसलेनियस चीजें हमने कवर की हैं, उद्देश्य क्या था, सब कुछ। तो जरूर सुनिएगा और एंजॉय करिएगा। नोट्स बनाते चलिए, पढ़ते चलिए, I A S निकालते चलिए। और सिड अंडरस्कोर ई कनेक्ट और मेरी फेसबुक प्रोफाइल सिद्धांत अग्निहोत्री पे, यहाँ पे आपको सारी पी डी एफ, सब अपडेट्स और सब कुछ मिल जाएगा। आप मुझसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। साढ़े बाईस हजार रुपए में मात्र यू पी एस सी का comprehensive pre plus mains pen drive course आपके लिए हाजिर है। StudyIQ की वेबसाइट आज ही विजिट करें और इस बेहतरीन कोर्स का फायदा उठाएं। साथ ही साथ आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं ज्यादा जानकारी के लिए। साथ ही साथ हमने हर एग्जाम्स के लिए पेन ड्राइव कोर्सेज बनाए हैं, जरूर खरीदें, आपका बहुत फायदा हो, होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये जो मैप है मैं आपको पहले लेक्चर से ही दिखाता चल रहा हूं, और ये तीसरे और चौथे एंग्लो मैसूर वॉर यानी कि फाइनल मैसूर वॉर का ये चित्र है। ठीक है, हमने अभी तक देखा था कि हैदर अली जो हैं वो ब्रिटिश से लड़ते हैं। ठीक है, ब्रिटिश की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी होती है, हैदर अली उनके सामने होते हैं, हैदर अली को वो हराना चाहते हैं, लेकिन इतना आसान होता नहीं क्योंकि हैदर अली की एक और आर्मी होती है और हैदर अली को पीछे फ्रांस का सपोर्ट होता है, और इधर ब्रिटिश जो है वो निजाम प्लस मराठा के साथ भिड़ जाते हैं हैदर अली से। हैदर अली की अगर बात करें तो वो एक सिपाही के बेटे होते हैं और बनते भी सिपाही हैं। अपनी बुद्धि, अपने ज्ञान और अपने इंटेलिजेंस के कारण बहुत ही जल्दी एक के बाद एक के बाद एक उनको प्रमोशन मिलता है और उसके बाद वो बहुत ही जल्दी लीडर बन जाते हैं। और सत्रह सौ इकसठ में तो कमाल ही हो जाता है, पूरी आर्मी उनके हाथ में, तो रूलर ऑफ मैसूर इस पूरे के पूरे स्टेट को गवर्न करना वो स्टार्ट कर देते हैं। सत्रह सौ इकसठ में ही थर्ड बैटल ऑफ पानीपत होती है, जिससे भयंकर नुकसान होता है मराठा को। यहाँ पे हैदर अली अपना पासा फेंकते हैं, पैंतीस लाख रुपए बोलते हैं ले लो और इस वॉर से हट जाओ, ब्रिटिश को सपोर्ट बिल्कुल मत करो। लेकिन उसके बाद माधव राव वन के रेन, मतलब माधव राव वन जो अगले पेशवा होते हैं, पूरा रिजरेक्ट करते हैं, रीस्ट्रक्चर करते हैं मराठाओं को, और फिर ऐसा वॉर करते हैं हैदर अली पे कि हैदर अली और tipu sultan दोनों को ही झुकना पड़ता है, कोई भी चारा नहीं होता है। इतनी बुरी तरह वो वॉर करते हैं और अल्टीमेटली वो उनको नवाब ऑफ मैसूर मानने के लिए तैयार हो जाते हैं। उसके बाद और भी चीजें होती हैं, मैंने सारी की सारी अब पूरा तो सब कुछ मैंने बताया है, आप पिछले लेक्चर में देखिएगा। tipu sultan की जहां तक हम बात करें तो भैया कमाल के लीडर, इनका जन्म जो है सत्रह सौ पचास में होता है। बहुत ही बेहतरीन, जैसे अर्जुन गर्भ से ही, मतलब आ, क्या कहते हैं कि द्रौपदी के गर्भ से ही सब कुछ, I am sorry, Abhimanyu जिस तरह से द्रौपदी के गर्भ से ही सब कुछ सारी विद्याएं सीख के आए थे, उसी तरह ऐसा लगता है tipu sultan भी सीख के आए थे। ठीक है, शुरू से ही इनको मिलिट्री स्किल्स दी जाती हैं। इनके पिताजी बिल्कुल भी पढ़े लिखे नहीं होते हैं, इलिटरेट होते हैं, और वो नहीं चाहते हैं कि tipu sultan, वैसे तो जो टीपू ऑलरेडी, देखिए हैदर अली का जब जन्म हुआ था तो उनके पिताजी कोई महाराजा या सुल्तान नहीं थे, ठीक है, एक ऑर्डिनरी सिपाही थे। लेकिन tipu sultan का जब जन्म होता है तो हैदर अली बहुत ही जबरदस्त पोजीशन पे थे। तो हैदर अली हर चीज अफोर्ड कर सकते थे tipu sultan के लिए, और उन्होंने वही किया। वो चाहते थे कि मेरा बेटे मेरे बेटे को सबसे अच्छी एजुकेशन, सबसे अच्छी तालीम मिले, मुझे कुछ नहीं मिला। इसीलिए उन्होंने बेस्टेस्ट टीचर tipu sultan के लिए रख रखे। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सारी लैंग्वेज में इनको पूरी तरह से अवगत कराया, बहुत ही अच्छे से इनको ट्रेन किया और फाइनली इनको मिलिट्री में आ, मतलब आजमाने के लिए युद्धों में भेजा। फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर में भी गए थे, सेकंड में भी गए थे। सेकंड में तो बहुत ही डिसाइसिव रोल इन्होंने प्ले किया था, हरा दिया था। थर्ड और फोर्थ, इससे पहले हमने थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर की बात की थी, ठीक है, सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे तक चला था। ट्रीटी ऑफ सेरिंगापट्टनम जो है वो साइन हुई थी। अब आप देख सकते हैं कि पहले और दूसरे एंग्लो मैसूर वॉर में ब्रिटिशर को कुछ भी नहीं मिला था, खाली हाथ आए थे और खाली हाथ गए थे, ठीक है, वैसे खाली हाथ तो नहीं आए थे। थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर हुआ क्यों था? क्योंकि tipu sultan, वैसे तो मराठा इस बीच पूरी तरह से दूसरे एंग्लो मैसूर वॉर जो कि सत्रह सौ चौरासी में खत्म हुआ था, पूरी तरह से अटैक कर रहे थे, ठीक है, फुल ऑन यहां पे अटैक चालू था, ब्रिटिशर को यह बहुत अच्छा मौका मिला। दूसरी चीज, ये जो कोस्ट है ना, है ना, मालाबार कोस्ट, यहां पे क्या हुआ था कि हैदर अली ने सारे एक्सपोर्ट बंद करा दिए थे ब्रिटिश के, ब्रिटिश का मूड खराब हो गया था। अब एक चीज और है इसमें, पिट्स इंडिया एक्ट का भी, ये मैं आपको बताना भूल गया था, मेरे दिमाग से स्लिप हो गया, पता नहीं कैसे, चलिए कोई बात नहीं, इस लेक्चर में मैं बता देता हूं। पिट्स इंडिया एक्ट का भी बहुत बड़ा हाथ था। डेट आप बताइए पिट्स इंडिया एक्ट कब आया था? तो पिट्स इंडिया एक्ट कुछ इस तरह था कि हम देखिए, भारत पे अगर कब्जा करना है तो भारत की पब्लिक को भी आपको अपने कंट्रोल में रखना है, ठीक है, ऐसा नहीं कि कल जाके रिवोल्ट हो जाए। हम किसी भी सेना पे डायरेक्ट आक्रमण नहीं करेंगे, लेकिन अगर किसी कोई अगर थ्रेट हुआ, कोई भी आर्मी अगर हमारे खिलाफ खड़ी हुई या थ्रेट हुई, तब हम उस पर डायरेक्टली अटैक करेंगे। तो अभी तक ब्रिटिश यही कर रहे थे, लेकिन डायरेक्टली जब उनके ऊपर थ्रेट आया, ब्रिटिश के ऊपर थ्रेट आया, पूरी रीऑर्गेनाइज हो गई जब tipu sultan की आर्मी, तब उनको थ्रेट आ गया और उसके बाद उन्होंने तीसरा एंग्लो मैसूर वॉर जाके छेड़ दिया।
अब इस वॉर में बहुत ज्यादा क्षति हुई थी किसको? tipu sultan को। tipu sultan जो है वो इस वॉर को हार ही गए थे। संधि साइन हुई थी, ट्रीटी ऑफ श्रीरंगापट्टनम या सेरिंगापट्टनम साइन हुई थी सेवनटीन नाइंटी टू में। पचास परसेंट टेरिटरीज, आप ये मैप में देख सकते हैं, ये जो टेरिटरीज है कहां कहां सिसीड हुई, किन किन को देना पड़ा, ठीक है। पचास परसेंट टेरिटरीज जो है वो हार गए थे अपनी tipu sultan. दो उनके बेटे भी एज अ प्रिजनर रख लिए गए थे। बहुत ही ज्यादा ये क्षति थी। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सीधा सीधा इन्फ्लुएंस, ब्रिटिशर का इन्फ्लुएंस यहाँ पे माहे, ये माहे जो है ये किसकी टेरिटरी थी? फ्रांस की टेरिटरी थी, ये आती थी मैसूर में और इनको इसको भी कैप्चर कर लिया था ब्रिटिश ने। उसके बाद आप ये भी देख सकते हैं, ये सब जो टेरिटरीज हैं, छोटे छोटे आप रीजन्स दे सकते हैं मैसूर में जिनको मिल गए थे। और ये किनको किनको मिले थे? बट गए थे मराठा, हैदराबाद और ब्रिटिश के बीच में, ठीक है। I hope ये अब आपको समझ में आई होगी। और अब हम चौथे वॉर की तरफ चलते हैं। चलिए, इसी के चक्कर में हो गया फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर। देखिए क्या था कि इतनी बड़ी बेइज्जती अगर हुई है, बदला तो लेना ही है ना। बहुत ही ज्यादा ये बात उनको खराब लगी, बहुत ही गुस्सा आया हैदर अली को, क्योंकि इस इस वॉर में, तीसरे एंग्लो मैसूर वॉर में उनकी भयंकर बेइज्जती हुई, ठीक है। ब्रिटिश का डोमिनेंस स्थापित हो गया। अब अगर कोई एक साम्राज्य उदय हो रहा है तो और ज्यादा चाहेगा। ब्रिटिशर को पता था कि अगला जो हम वॉर करने वाले हैं इसमें ये लोग गए काम से, ठीक है, tipu sultan फिर उठ नहीं पाएगा, इसको तो अब हम हरा देंगे। इधर एक और बहुत बड़ी चीज हो रही थी, नेपोलियन का उदय हो रहा था। नेपोलियन बोनापार्टे की बायोग्राफी को मैंने रिव्यू किया है, दो पार्ट है, जरूर देखिएगा। नेपोलियन बोनापार्टे का उदय हो रहा था, फ्रेंच रेवोल्यूशन आ गया था, ठीक है। सत्रह सौ नब्बे के बाद पूरी पॉलिटिक्स ही ही चेंज हो गई थी। नेपोलियन बहुत ही चालाकी से पूरा तख्ता पलट कर देता है। लेकिन यहां पे एक चीज और होती है, देखिए सत्रह सौ निन्यानवे में यह वॉर हुआ, सत्रह सौ अट्ठानवे में उधर ब्रिटिश और फ्रांस दोनों कट्टर दुश्मन, और भारत में भी उनका मतलब भारत में भी वो लोग स्थापित हैं, कट्टर दुश्मन। बैटल ऑफ the Nile होती है, होरेटियो नेल्सन जो कि बाद में फिर ये एंग्लो मैसूर वॉर लड़ने के लिए वापस आते हैं, फ्रैंकोइस पॉल को हरा देते हैं। ये होते हैं military general, chief of military army Napoleon के, ठीक है। अब ये सीधे आ जाते हैं भारत, क्यों? क्योंकि इनको लड़ना है फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर, ठीक है। यहां पे tipu sultan को पता चल गया था दिक्कत है, तुरंत ही उन्होंने नेपोलियन को लेटर लिखा कि नेपोलियन को तुरंत, एक चीज और बता दूं, इंटरनेशनल रिलेशन बहुत बढ़िया थे। इन्होंने अपने tipu sultan ने अपने एम्बेसडर्स भेजे, अपने मैसेंजर्स भेजे, ताकि आसपास के देशों में पर्शिया, टर्की, इन सबसे अच्छे रिलेशंस थे इनके। साथ ही साथ नेपोलियन को भी पत्र लिखा कि आप हमारी मदद करिए। लेकिन नेपोलियन की बैटल ऑफ the Nile हार गए थे जो फ्रांस था, और इतनी ज्यादा वीक हो गई थी तो वो पॉसिबल नहीं था, ठीक है, उन नेपोलियन के नेपोलियन के लिए हेल्प कर पाना, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, अकेले लड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे tipu sultan पूरे ही अकेले पड़ गए। फ्रांस आर्मी, फ्रेंच आर्मी वैसे ही बहुत वहां पे कमजोर थी, कुछ कर नहीं सकती। ब्रिटिश ऑलरेडी उनके पास पीछे निजाम है, मराठा है, तीनों ने उनसे हाथ मिला लिया, ठीक है। सबको ही अपना अपना हित देख रहा था, कोई यूनिटी नहीं थी, सबको अपना अपना इंटरेस्ट था। वैसे भी मैंने बताया था आपको ना एक लेक्चर में कि ये कहावत है और ये बोला गया है कि in international politics there are no permanent friends और परमानेंट एनिमीज। यहाँ पे सिर्फ पर्सनल इंटरेस्ट होता है, कोई परमानेंट फ्रेंड और परमानेंट एनिमी नहीं है। ये मेरे वर्ड्स नहीं है, पहले मैं बता दूं, ऐसा बोला जाता है, ठीक है, सिर्फ परमानेंट इंटरेस्ट होता है। तो तीनों लोग अपने इंटरेस्ट के लिए चौथे एंग्लो मैसूर वॉर में कूद गए। यहां tipu sultan अकेले हैं, इनकी आर्मी पूरी आउटनंबर हो गई। अगर Nizam plus Maratha plus British को पूरा मिला दें तो तकरीबन पचास हजार तक इनकी आर्मी पहुंची वर्सेस tipu sultan की तीस हजार की आर्मी। tipu sultan के पास काफी मॉडर्नाइज्ड वेपन थे, रॉकेट मैन थे भैया, वो इंडिया के अब्दुल कलाम तक ने बोला था कि पहले रॉकेट मैन थे, ठीक है, और इनके रॉकेट्स को ले भी जाया गया था लंदन, ठीक है। तो tipu sultan जो थे उस समय आउट नंबर हो गए और कुछ नहीं कर पाए वो। देखते ही देखते तीनों आर्मियों ने, मराठा, निजाम, ब्रिटिश, तीनों मिल के आर्मी ने मैसूर में सत्रह सौ निन्यानवे में इन्वेड किया, अटैक किया और उसके बाद अल्टीमेटली tipu sultan को हार का सामना करना पड़ा। कोई चारा नहीं था, उनको हार नहीं था। यहां पे क्या है कि फ्रांस ने बोला था, फ्रेंच ने, देखिए tipu sultan बहुत बहादुर थे, फ्रांस ने बोला था, फ्रेंच आर्मी ने बोला था कि हम आपको सेफ पैसेज दे रहे हैं, आप ऐसे बच निकलिए। tipu sultan ने बोला कि बकरी की जिंदगी से जीने से अच्छा है मैं शेर की तरह लड़ूं। ये उन्होंने बोला था। एक दिन शेर की जिंदगी मैं जीना चाहूंगा, हजार साल बकरी की तरह बचने से बचे, मतलब हजार साल बकरी की तरह जीने से अच्छा है कि मैं एक दिन शेर की जिंदगी जीऊं। तो ये था। और फाइनली tipu sultan निकल गए तलवार लेके अपने पूरा का पूरा। उनका एक ही सपना था कि ब्रिटिश आर्मी कुछ कर नहीं सकते थे वो, और जाहिर सी बात है कि उनको भी काफी निराशा रही होगी, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, वो गए, लड़े, बहुत बहादुर, बहुत बहादुरी से लड़े और अल्टीमेटली फोर्थ ऑफ मई को उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। अपनी कैपिटल को बचा बचाते हुए रणभूमि में वो वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं और उनकी डेथ हो जाती है। तो tipu sultan जो है इस तरह से उनका एंड होता है, सेवनटीन नाइंटी नाइन में डेथ हो जाती है और उसके बाद फिर ये फ्यूडी खत्म हो जाती है। आप देख सकते हैं फिर सब कुछ ब्रिटिश के अंदर आ गया, फिर मराठा और मराठा और ब्रिटिश की फिर अलग वॉर हो गई। खैर वो हम वो एक अलग कहानी है, उसको हम बाद में देखेंगे, ठीक है। जब मैं बैटल सीरीज पे आऊंगा उस पर तब मैं देखूं बताऊंगा उसमें क्या था। तो यहां पे ये चीज होगी और उसके बाद फिर यहीं से ही मैसूर का जो पूरा चैप्टर था वो यहां पे खत्म हुआ। अल्टीमेटली ब्रिटिश सबसे बड़ी पावर बन गया, डोमिनेंट पावर बन गया। और देखिए ब्रिटिश का राज बहुत ही खराब था, रिसोर्सेस लेके जाता था। इस समय अमेरिका को भी इंडिपेंडेंस मिल गई थी, सिर्फ और सिर्फ एक ही पावर थी, एक ही चीज था जो ब्रिटिश को पैसा देता था और वो था भारत। भैया भारत सोने की चिड़िया था। एंशिएंट इंडिया में भारत पूरी दुनिया की पैंतीस परसेंट जी डी पी वो अकेले भारत कंट्रीब्यूट करता था, बहुत अमीर था, इसीलिए लोग भर भर के भारत आते थे, ठीक है। और इसमें ब्रिटिश कामयाब हुआ अपनी चालाकी से चलते, यहाँ पे यूनिटी नहीं थी, सबको भिड़वा दिया आपस में और अल्टीमेटली ये चीज हुई। तो सेवनटीन नाइंटी नाइन में ये मैसूर की स्टोरी पूरी खत्म हो जाती है। पहले एंग्लो मैसूर वॉर सेवनटीन सिक्सटी सेवन से जो शुरू हुई, अल्टीमेटली ये फ्यूड सेवनटीन नाइंटी नाइन में फाइनली ये खत्म होता है। अड़तालीस साल की उम्र में tipu sultan का उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। अगर अब अगर हम इनकी एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो इनका जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो बढ़िया था, ठीक है। इनके इनफैक्ट बहुत ही बढ़िया था। मैसूर बहुत ही प्रॉस्पेरस स्टेट बना। उससे पहले हम रॉकेट की बात करेंगे। पहले रॉकेट मैन है भैया, रॉकेट्स का जो यूज था इन्होंने सबसे पहले किया, ए पी जे अब्दुल कलाम तक ने बोला है, और बैंगलोर में तो इनकी प्रदर्शनी भी लगी थी, ठीक है। काफी जबरदस्त इनके रॉकेट्स थे। हैदर अली के टाइम टाइम हैदर अली के टाइम से ही ये जो रॉकेट था इसका यूसेज जो था वो काफी बढ़ता जा रहा था, ठीक है। पहले हैदर अली ने सोचा कि एक ना एक ऐसा वेपन होना चाहिए जिसको जिससे हम पूरे एनिमीज को ध्वस्त कर सके। उनको ये वेपन मिला। उनके पास अच्छे साइंटिस्ट थे, साइंस का यूज करके उन्होंने सबसे पहले तो बारह सौ स्पेशलाइज्ड ट्रूप्स को तैनात किया जो रॉकेट को अच्छे से ऑपरेट कर पाते हैं। और इसके बाद जब tipu sultan आए उन्होंने इस चीज को समझी, पांच हजार उसके बाद इन्होंने जब tipu sultan के रेन में तो पांच हजार स्पेशलाइज्ड ट्रूप्स थे, पांच हजार आदमी, स्पेशल आदमी जो सिर्फ और सिर्फ रॉकेट के मैकेनिज्म को देखते थे, वो tipu sultan की आर्मी में थे। और जब वो जाता था ना रॉकेट, हमला करता था ना शुई करके <laughs> तब सब लोग एकदम अचंभे में पड़ जाते थे कि भैया ये हो क्या रहा है। ब्रिटिशर तो भैया परेशान हो गए थे। और आपको पता है कि इनकी डेथ के बाद ब्रिटिशर इतने चालाक थे, इतने लालची थे ये लोग कि जब इनकी डेथ हुई तो इनकी अंगूठी तक ले ली थी, ठीक है, और इनके रॉकेट सॉकेट सब ले गए थे। और फिर उसके बाद वो साइंस देखने लगे कि भैया ये कैसे होता है। और कुछ रॉकेट्स तो इनके म्यूजियम में भी ले गए थे, लंदन में बहुत अच्छे से इनकी प्रदर्शनी दिखाई गई थी। तो कुछ इस तरह से अचंभा था। आप इकोनॉमिक पॉलिसी की बात करें तो जैसा कि मैंने कहा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत हाई था इनके इनके रेन में। देखिए एक चीज और बताना चाहूंगा, tipu sultan मैसूर के राजा थे। मैसूर में सब बहुत खुश थे, लेकिन आसपास के स्टेट में इनसे कोई खुश नहीं था। यह बात सच है कि टीपू सुल्तान ने सुल्तान ने क्रिश्चियनों पे काफी अत्याचार किए हैं, ठीक है। उनकी आर्मी ने काफी बर्बरता पूर्व पूर्ण व्यवहार किया है, जो कि बिल्कुल गलत है, ठीक है। टीपू सुल्तान आसपास के रूल्स रूलर्स जो थे उन पे भी अटैक करते थे, उनके वसाल स्टेट थे, नायर्स पे भी, मालाबार्स पे भी उन्होंने अच्छे खासे टैक्स लगाए थे, ठीक है। तो ये बात तो सच है, लेकिन मैसूर अगर रीजन की बात करें, जितने एरिया को ये कंट्रोल करते थे वहां पे इनका जो कंट्रोल था, जो रूल था, वो बहुत ही जबरदस्त था, ठीक है। क्रिश्चियन से इनका हेट्रेड इसलिए था, हैदर अली पहले और इसके बाद इनका, क्योंकि वो उनको लगता था कि ये पूरी जो कॉन्स्पिरेसी हो रही है, जो ब्रिटिशर को छुप छुप के चीजें बताई जा रही हैं, ये यही लोग कर रहे हैं, तो इसलिए उनको दंड भी काफी दिया जाता था, ठीक। लेकिन बर्बरता तो हुई है क्रिश्चियनों के साथ, ठीक है। तो इकोनॉमिक पॉलिसी में कपड़ा बहुत ज्यादा इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता था, ठीक है भैया। भारत से सिल्क जो है ना ले जाया जाता था, नील जो है ना ले जाया जाता था। कपड़े की ही वजह से तो पूरी भारतीय इकोनॉमी को बर्बाद कर दिया था ब्रिटिश ने। ब्रिटिश में बड़े कपड़े इस तरह के पसंद किए जाते थे, सिल्क और कॉटन तो सबसे बेस्ट फैब्रिक्स होते हैं, ठीक है। तो मैसूर में बहुत ही अच्छे से इसका कारोबार होता था और बंगाल को ओवरटुक कर लिया था, वो सेंटर था इस पूरे सिल्क का। वहां से अच्छा खासा सिल्क आता था, बनता था और एक्सपोर्ट होता था अलग अलग स्टेट में। तो इससे जो थी मैसूर की एवरेज इनकम बहुत ज्यादा बढ़ गई, पांच गुना ज्यादा हो गई थी, इतना ज्यादा प्रोडक्टिव था। एग्रीकल्चर भी काफी प्रोडक्टिव था, बीच में बिचौलियों को खत्म कर दिया था, ये भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया था, ठीक है। एग्रीकल्चर से भी उनको काफी अच्छा खासा रेवेन्यू आता था, और एग्रीकल्चर अगर डेवलप है तो सब कुछ डेवलप है। उसके बाद फिर अगेन जैसा कि मैंने बताया कि पर कैपिटा इनकम इतनी ज्यादा हो गई थी कि यूरोप की भी इतनी ज्यादा नहीं थी, नेदरलैंड्स की भी इतनी ज्यादा नहीं थी जितना मैसूर स्टेट अकेला कमाते थे। इतनी ज्यादा इतना ज्यादा उनके पास पैसा आ गया था, ठीक है। और ये पैसा क्यों आता है? पैसा तो चाहिए ही ना। पैसा क्यों आएगा? क्योंकि आपकी पॉलिसी अच्छी होगी, आपका एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा होगा। जब आपका एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा है तो अपने आप आपकी इकोनॉमी डेवलप करेगी। यही टीपू सुल्तान के साथ होता था। रिलीजियस पॉलिसी की बात करें, टीपू सुल्तान मुस्लिम थे, ठीक है, बिल्कुल ये तो सभी को पता है। टीपू सुल्तान पे वैसे तो काफी कंट्रोवर्सी भी होती रहती है। अभी आपको पता ही होगा कि कुछ साल पहले कांग्रेस ने टीपू जयंती दस नवंबर को बनाने की घोषणा की थी, तो इससे आर एस एस और बी जे पी ने इसका सख्त विरोध जताया था। तो फिर उसके बाद काफी गर्मा गर्म बहस चली थी इस पे, ठीक है। तो ये चीज होती रहती है, मैं इस पे तो ज्यादा बात नहीं करूंगा, ये तो मैं आप पे छोड़ूंगा कि आप किस तरह से देखते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से ब्रिटिश को तो इन्होंने बहुत ही अच्छे से नाको चाने चबवा दिए। गलत टीपू सुल्तान ने अगर किया तो वो बिल्कुल गलत है, ठीक है।
युद्ध में सही बात है कि जब इनकी आर्मी जाती थी सबको बहुत ही ब्रूटल, कहीं कहीं तो काफी ब्रूटैलिटी दिखाती थी। तंजौर का एबडक्शन बहुत ही ज्यादा ब्रूटल था, ठीक है, वो चीज तो बिल्कुल गलत है, है ना। लेकिन मैसूर एरिया में हिंदुओं से इनके अच्छे रिलेशंस थे, इनके ट्रेजरी ऑफिसर भी हिंदुओं थे। हिंदुओं को ये हिंदू टेम्पल्स, काफी टेम्पल्स, शायद एक सौ एक सौ I think one fifty six temples थे, चेक कर लीजिएगा आप, एक सौ छप्पन टेम्पल्स थे जिनको जि, जिनको आ, काफी दान जाता था tipu सुल्तान की तरफ से। काफी टेम्पल को बनाने में भी tipu सुल्तान ने मदद की। लेकिन ये मैसूर की बात है, मैसूर के बाहर जो था ना कुछ अलग ही कंडीशन चल रही थी, ठीक है। तो ये खैर ये मैं आप पे छोड़ूंगा, मैं देखिए मेरा काम है बताना, मैं सिर्फ फैक्ट सामने रखता हूं, जो है वो है, ठीक है। आप डिसाइड करिए कि tipu सुल्तान कैसे थे। लेकिन एक चीज तो तय है, ब्रिटिशर की तो इनको इन्होंने नाक में चने चबवा दिया। और उसके बाद फिर ब्रिटिश ने ऐसा भयंकर तरीके से भारत पर अटैक किया ना कि इसी अटैक से तंग आके पहला वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुआ था अठारह सौ सत्तावन में। और ये किसका आउटकम था? सत्रह सौ सत्तावन में जो बैटल ऑफ प्लासी हुई थी, इतना बुरी तरह ब्रिटिश ने शोषण करना स्टार्ट कर दिया था। कम से कम साउथ इंडिया जो था tipu सुल्तान के अंडर, वो तो प्रॉस्परस था ना, इनको रेजिस्ट किए हुए था। tipu सुल्तान के अब जाने के बाद तो ब्रिटिशर ने साउथ को भी प्लेंडर करना स्टार्ट कर दिया और ऐसा लूटा कि फिर तो खैर बात ही छोड़िए, बुरी हालत थी, ठीक है। तो फिर उसके बाद अगर हम स्वॉर्ड एंड टाइगर की बात करें तो शेर बोला जाता है। कहानी मैंने ऑलरेडी बताई थी, एक बार फ्रांसीसी दोस्त के साथ ये शिकार पे निकले थे, गोली काम नहीं की, टाइगर इनके ऊपर कूदा, डैगर लिया tipu सुल्तान ने और उसे मार दिया टाइगर को। तभी से इनका एम्बलेम और हर जगह आप शेर का निशान देखेंगे। स्वॉर्ड जो है इनकी तलवार जो है, वॉर में जो लास्ट वॉर था उसके बाद ब्रिटिश ले गए थे। ब्रिटिश ने तलवार, अंगूठी, सोने के और भी काफी चीजें as a as a winning trophy ली थी, देखो देखो हमने तो tipu सुल्तान को हरा दिया है, ठीक है। और बाकी के जो राजा थे आसपास के, ट्रावनकोर, हमने बैटल ऑफ नेदमकोटा की बात करी थी कि ट्रावनकोर आर्मी ने काफी रेजिस्ट किया था और उसके बाद हेल्प मांगी थी। ये भी एक बहुत बड़ा कारण था कि ये, क्योंकि ट्रावनकोर उस समय ब्रिटिश का एलाई था, ठीक है, ब्रिटिश का एलाई था और ब्रिटिश सपोर्ट करता था इसको, तो ट्रावनकोर ने अच्छे खासे तरीके से इसको आ, क्या कहते हैं कि रेजिस्ट किया था। लेकिन अल्टीमेटली उनको पता था कि tipu सुल्तान की आर्मी काफी है और ये मुझ पे अटैक करेंगे, तो इससे उन्होंने ब्रिटिश की हेल्प मांगी और उसके बाद फिर fourth third Anglo Mysore war start हो गई, ठीक है। यहां पे ये लोग बड़े खुश हो गए, निजाम बहुत खुश थे, मराठा बहुत खुश थे, ट्रावनकोर बहुत खुश थे, ब्रिटिश तो खुश थे ही थे क्योंकि tipu सुल्तान चले गए थे। इनकी इनकी जो तलवार है, इनकी तलवार को भी अभी तो वैसे काफी tipu सुल्तान के मतलब कुछ साल पहले दो हज़ार तेरह तक I guess आ, काफी बिडिंग्स हुई थी और काफी चीजें खरीदी भी गई हैं, है ना। इनकी तलवार भी काफी ज्यादा पैसे की बिकी थी, पहले म्यूजियम में उसको रखी गई थी, ब्रिटिश म्यूजियम में रखी गई थी, ठीक है। tiger of mysore बोला जाता था और आ, आ, जो इनकी लास्ट बैटल हुई थी उसमें इनकी मैक्सिमम बिलोंगिंग्स ले ली गई थी और ब्रिटिश ने फिर पूरा कंट्रोल कर लिया था और उसके बाद फिर तबाही मचा दी थी, ठीक है। हिस्ट्री पे वैसे तो मैं आ ही रहा हूं, सारी एंशिएंट हिस्ट्री बैटल सीरीज में पूरी कवर करते ही चल रहा हूं, ठीक है। तो ये मेरे लेक्चर का एंड है। tipu sultan की मैंने बायोग्राफी को पूरा कवर किया है भैया, हिस्ट्री के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, जरूर सुनिए, नोट्स बनाइए, पढ़िए, नेट पे सर्च करिए, जो करना हो करिए, लेकिन बस पढ़ते रहिए, ठीक है। क्विक रिमाइंडर, हमारे पेन ड्राइव कोर्स सारे के सारे एग्जाम्स के लिए अवेलेबल हैं। इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं, फिर ज्यादा जानकारी के लिए वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। तब तक खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off and share जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much.